ओम श्री परमात्मने नमः। श्री चैतन्य चरितावली अध्याय श्रीगयाधामकी यात्रा। श्रेष्ठ पुरुष जैसा आचरण करते हैं, अन्य साधारण लोग उसी भांति उसका अनुकरण करते हैं। जिस बात को वे प्रमाण मानते हैं, उसे ही दूसरे लोग भी प्रामाणिक समझते हैं। आश्विन शुक्ला दशमी का दिवस है। आज के ही दिन भगवान श्री रामचंद्र जी ने लंका पर विजय प्राप्त करने के लिए चढ़ाई की थी। घर घर आनंद मनाया जा रहा है। आज के ही दिन वर्षा काल की परिसमाप्ति समझी जाती है। व्यापारी आज के ही दिन वाणिज्य के निमित्त विदेशों की यात्रा करते हैं। नरपतिगण आज के ही दिन दूसरे देशों को दिग्विजय करने के निमित्त अपनी अपनी सेनाओं को सजाकर राज सीमा से बाहर होते हैं। चार महीने एक ही स्थान पर रहने वाले परिव्राजक आज के ही दिन फिर से भ्रमण करने आरंभ कर देते हैं। तीर्थ यात्रा करने वाले भी आज के ही दिन यात्रा के लिए प्रस्थान करते हैं। अब के नवद्वीप से भी बहुत से यात्री गया धाम की यात्रा करने जा रहे थे। गौरांग के मौसा पंडित चंद्रशेखर भी गया को जाना चाहते थे। उन्होंने अपनी इच्छा निमाई को जताई। सुनते ही इन्होंने बड़ी प्रसन्नता प्रकट की। माता की आज्ञा लेकर इन्होंने भी अपने कुछ स्नेही तथा छात्रों के साथ गया जी की यात्रा का निश्चय किया। सब सामान जुटाकर अन्य लोगों को साथ लेकर वे गया धाम की ओर चल पड़े। इस प्रकार ये अपने सभी साथियों के साथ आनंद मनाते और प्रेम में श्री कृष्ण कीर्तन करते हुए मंदार नामक स्थान में पहुँचे। इन स्थान में पहुंचकर इन्हें बड़े जोरों से ज्वर आ गया। इनके साथी इनकी ऐसी दशा देखकर बहुत अधिक चिंतित हुए और भांति भांति के उपचार करने लगे, किंतु इन्हें किसी प्रकार भी लाभ नहीं हुआ। अंत में इन्होंने अपनी औषधि अपने आप ही बताई। इन्होंने कहा, मेरी व्याधि इन प्राकृतिक औषधियों से न जाएगी। यह रोग तो असाध्य है। इसकी एकमात्र औषधि है भगवत कृपा। भगवान की प्रसन्नता का सर्वश्रेष्ठ साधन है ब्राह्मणों की अर्चा पूजा। श्रीमद् भागवत में भगवान ने अग्नि और ब्राह्मण अपने दो ही मुख बताते हैं। उनमें ब्राह्मणों को ही सर्वोत्तम मुख बताया है। वे अपने श्रीमुख से ही सनक आदि महर्षियों की स्तुति करते हुए कहते हैं, अर्थात भगवान कहते हैं, मेरे अग्नि और ब्राह्मण ये दो मुख हैं। इनमें ब्राह्मण ही मेरा श्रेष्ठ मुख है, जिन्होंने अपने संपूर्ण कर्मों को मेरे ही अर्पण कर दिया है और जो सदा संतुष्ट ही रहते हैं। ऐसा ब्राह्मण जो टपकते हुए घृत से व्याप्त सुस्वादु अन्न के व्यंजनों को खाता है, उसके प्रत्येक ग्रास के साथ मैं ही उस अन्न के रस का आस्वादन करता हूँ।
उस ब्राह्मण की तृप्ति से जितना मैं तुष्ट होता हूँ, उतना यज्ञ में अग्नि द्वारा यजमान के अर्पण किए हुए हवि आदि से नहीं होता। जिन ब्राह्मणों की ऐसी महिमा साक्षात भगवान ने अपने श्रीमुख से वर्णन की है, उन्हीं का पादोदक पान करने से मेरा यह रोग शमन हो सकेगा। यह सुनकर एक सरल से विद्यार्थी ने प्रश्न किया, गुरुजी, जो ब्राह्मण नहीं है, केवल ब्रह्म बंधु है, अर्थात केवल नाम मात्र के ही ब्राह्मण हैं, बस जिन्होंने ब्राह्मण वंश में जन्म ही भर ग्रहण किया है, उनका तो इतना सत्कार नहीं करना चाहिए। वे तो केवल काष्ठ की हस्ती के समान नाम मात्र के ही ब्राह्मण हैं। जैसे काष्ठ के हाथी से हाथी पने का कोई भी काम नहीं चलने का, उसी प्रकार जो अपने धर्म कर्म से हीन है, जिसने विद्या प्राप्त नहीं की, उस नाम मात्र के ब्राह्मण का हम आदर क्यों करें? निमाई पंडित ने थोड़ी देर सोचने के अनंतर कहा, तुम्हारा कथन एक प्रकार से ठीक ही है। जो अपने धर्म कर्म से रहित है, वह तो दूध ना देने वाली बंध्या गौ के समान है, उसे संसारी स्वार्थ कोई सध नहीं सकता। फिर भी जो सभी कामों को सकाम भाव से नहीं करते हैं, जो श्रद्धा के साथ शास्त्रों की आज्ञानुसार अपने को ही सुधारने का सदा प्रयत्न करते रहते हैं, वे दूसरों के दोषों के प्रति उदासीन रहते हैं। हम दोष दृष्टि से देखना आरंभ करेंगे तब तो संसार में एक भी मनुष्य दोष से रहित दृष्टिगोचर नहीं होगा। संसार ही दोष गुण के सम्मिश्रण से बना है, इसलिए अपनी बुद्धि को संकुचित बनाकर गौ की सेवा करने में यह बुद्धि रखना ठीक नहीं कि जो गौ अधिक दूध देगी हम उसी की सेवा करेंगे, जो दूध नहीं देती उससे हमें क्या मतलब। ऐसी बुद्धि रखने से तो विचारों में संकुचितता ही आ जाएगी। तुम तो शास्त्र की आज्ञा समझकर गौ मात्रा में श्रद्धा रखो। यह तो स्वाभाविक ही होगा कि जो गौ सुशील, सुंदर तथा दुधारी होगी, उसकी सभी लोग इच्छा अनिच्छा पूर्वक सेवा शुश्रूषा करेंगे और अश्रद्धालु पुरुषों को भी सुमिष्ट दूध के लालच से प्रभावान्वित होकर ऐसी गौ की सेवा करते हुए देखा गया है। किंतु यह सर्वश्रेष्ठ पक्ष नहीं है। सर्वश्रेष्ठ तो यही है कि मन में किसी भी प्रकार का पक्षपात न करके केवल शास्त्र आज्ञा समझकर और अपना कर्तव्य मानकर गौ ब्राह्मण मात्र की सेवा करे। किंतु ऐसे श्रद्धालु संसार में बहुत ही थोड़े होते हैं। भगवान ने स्वयं क्रुद्ध हुए भृगु को अपना छाती में जोर से लात मारते देखकर बड़ी नम्रता से दुख प्रकट करते हुए कहा था, अर्थात हे ब्राह्मण देव, आपके कोमल चरण बिंदों की मेरी इस वज्र सी छाती में लगने पर बड़ा कष्ट हुआ होगा। ये बहुत ऊँचे साधक के भाव हैं जो संसारी मान प्रतिष्ठा तथा धन और विषय भोगों की इच्छा को सर्वथा त्याग कर।
एकमात्र भगवत कृपा को ही अपने जीवन का चरम लक्ष्य समझकर सभी कार्यों को करते हैं, उन्हीं के लिए भगवान अपने श्रीमुख से फिर स्वयं उपदेश करते हैं। जो पुरुष वासुदेव बुद्धि रखकर कठोर बोलने वाले ब्राह्मणों की भी प्रसन्न अंतःकरण से कमल के समान प्रफुल्लित मुख द्वारा अपनी अमृतमयी वाणी से प्रसन्नचित्त होकर स्तुति करते हैं और पिता के क्रुद्ध होने पर जिस प्रकार पुत्र आदि क्रुद्ध न होकर उनका सत्कार ही करते हैं, उसी प्रकार उन्हें प्रेम पूर्वक बुलाते हैं, तो समझ लो ऐसे पुरुषों ने मुझे अपने वश में ही कर लिया है। क्रुद्ध होने वाले किसी भी प्राणी पर जो क्रुद्ध नहीं करता वही सच्चा साधक और परमार्थी है। प्रभु के पाद पद्मों की प्राप्ति ही जिसका एकमात्र लक्ष्य है, उसके हृदय में दूसरों के प्रति असम्मान के भाव आ ही नहीं सकते। इसलिए तुम लोग शीघ्र जाकर इस ग्राम के किसी ब्राह्मण का पादोदक लाकर मेरे मुख में डाल दो। ओम शांति शांति शांति।